So guys, अगर आप लोग के पास इतना टाइम नहीं है कि आप लोग अपने डॉक्स के साथ spend कर सको, उन्हें डॉक्तर के पास ले जा सको, या फिर उन्हें सोसलाइज या train कर सको, तो एक एडल डॉक आप लोग के लिए perfect option रहता है, जैसे कि आज की वीडियो में हम लोग बात करने बाले हैं, एक काफ एच्छी quality के road filler के बारे में, जो कि एक female है, बागी guys, इसके बारे में बात करने से पहले, ये एना की channel पर मैंने free adoption वीडियो डाल दिया, तो भाई फटा बट जाकर आप लोग इसे अडॉप कर सकते हैं, देखते हैं किसकी किसमत होगी, जिसे ये dog मिलेग हैं, बट यहाँ पर आप लोग के साथ ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, चूकि adult dogs independent होते हैं, बट adult dogs को purchase कते हैं भी हमें एक problem phase करनी पड़ती है, और वो है उनके temperament को लेकर, क्योंकि हमें पता नहीं होता कि जिस dog को हम लोग purchase करने हैं, उसका temperament कैसा है, लेकिन यहाँ पर य मैं आप लोग के soul कर देता हूँ, चाहे जो फीमेल आप लोग देख रहे हैं, यह बहुत ही friendly है, उनके मुझे बताया कि इस फीमेल में बिल्कुल भी aggression नहीं है, चाहे आप लोग इसे अपने चोड़े बच्चों के साथ रखो, या फिर अपनी बड़ी इसी family में, बाइद सैज भी काफी हेवी है, जैसे कि मैं आप लोग को बताये चकाऊं कि एक एडल डोग लेने के आप लोग को काफी फाइदे होते हैं, या पर आप लोग को डोग ट्रस वगराएगा चक्कर भी नहीं कातने पड़ेंगे, क्योंकि उनने इसकी औरड़ी वेक्शन करार रखे है और कार्ड भी आप लोग को मिल जाएगा, सो फ्रेंट्स फीमेल फुली एक्टिव है, फेल ट्रेंड है और सभी इंट्रेक्शन को अच्छे से फॉलो करती है, बट इस फीमेल ने अभी तक पप्की उसको जनम नहीं दिया है, जैहां गाई सई सुना आप लोग को नहीं, य फीमेल अच्छे से टाइम पर हीट पर आती है, बट उन्होंने कभी ब्रीडिंग करने की सोची नहीं है, इसी वेसे उन्होंने इसे कभी भी क्रोस नहीं कराया, बाकि फीमेल की लास्ट इट आए काफी टाइम हो गया, तो कुछी दिनों में ये नेक्स इट पर भी आने वा हैगी, आप लोगो खुदी ओनर के पास जाकर इस फीमेल को पर्चेस करना होगा, और आप लोग कमर में जो भी डाउट है, उसे क्लियर भी आप लोग टायट चाकर कर सकते हो, तो फाइनल अगर फीमेल के प्राइस के बारे में बात करें, तो फीमेल तो मुझे काफी अच् अपशनी वीडियो भी देख सकते हो, तो मिलता हम अपने उसे करने हो एन इंट्रेस्टी वीडियो में, तो टेक केर एंग बाबाई